जय माता दी। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, चैत्र नवरात्र चल रही है। पूज्य पंडित जी ने अपनी महाशिव पुराण में एक उपाय बताया है। यदि आपको अपने घर में भय लगता है, नकारात्मक ऊर्जा का वास लगता है या किसी वजह से आपके घर में भय पैदा होता है, आपको ऐसा लगता है कि कुछ अच्छा नहीं हो रहा है, आप किसी भी कार्य को घर में करते हैं तो वह सफल नहीं होता है, ऐसा कई बार होता है, हमें लगता है। कई बार हमारे घर के सदस्यों को बीमारियां घेर लेती हैं, कुछ ऐसे रोग घेर रोग घेर लेते हैं कि एक के बाद एक सदस्य घर के बीमार होने लगते हैं। तो ऐसे में यदि चैत्र नवरात्रि में आप एक उपाय कर लेते हैं तो आपके सारे रोग, सारी बीमारियां और सारा भय दूर हो जाएगा। आपको क्या करना है, आपको एक लोटा जल लेना है, एक कलश में जल भर लें, उसे रात भर रखे रहने दें, मंदिर में ही रख दें उस कलश को, और सुबह के समय उसमें एक बेलपत्र डाल लें और उस कलश को अपने पूरे घर में घुमा लें। आप अपने पूरे घर में घुमा लें, ऊपर नीचे जहाँ भी अपना एक एक कोने में, अपने घर के एक एक कोने में उस कलश को घुमा लें और पास में ही किसी नीम के पेड़ के नीचे इसका जल अर्पित कर दें, जल डाल दें, जल को अर्पित कर दें वहाँ पर नीम के पेड़ के नीचे। ऐसा माना जाता है कि चैत्री नवरात्रि में सारे देवी देवताएं माँ दुर्गा वास करती हैं और ऐसे में आपके घर का सारा भय, सारी बीमारियां, सारे रोग समाप्त हो जाएंगे, पारिवारिक कलेश भी दूर हो जाएगा, घर से नकारात्मक ऊर्जा चली जाएगी, सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा, लक्ष्मी का वास होगा आपके घर में, स्थायी रूप से घर में बरकत भी होगी, काम भी बनेंगे आपके, सब कुछ शुभ और मंगल ही मंगल होगा। आपको बस एक नवरात्रि में किसी भी दिन आप यह उपाय कर सकते हैं। नवमी से पहले आप किसी भी दिन यह उपाय कर लें। रात भर कलश को मंदिर में रखे रहने दें भरकर, उसके बाद सुबह उसमें एक साफ बेलपत्र गंगा जल से धो लें और उसमें डाल दें और उसको पूरे घर में घुमाकर नीम के पेड़ के नीचे आप इस जल को समर्पित कर दें, अर्पित कर दें। इससे आपके सारे रोग, सारी बीमारियां दूर हो जाएगी। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी, Shree shivay namastubhayam, Om namah shivaya लिखना ना भूलिएगा। आप जब भी कमेंट करते हैं मुझे अच्छा लगता है और मैं आपके लिए और भी ऐसे नए नए वीडियोस लाती रहूँगी। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो आप तक पहुंच जाएगा, आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माता दी, जय माँ लक्ष्मी।